इस क्वेश्चन में हमारा f दिया है, ये कह रहा है जो f है मेरा ये एक लीनियर फंक्शन है। लीनियर फंक्शन होता है जो मेरा इस फॉर्म में होता है, f x is equals to m x plus c. यहाँ पे जो वन कॉमा वन है मेरा, ऐसे एलिमेंट जो हैं इसमें पहले एलिमेंट को मैं x कहता हूँ, दूसरे एलिमेंट को मैं y कहता हूँ। अब ये जो एफ एक्स होता है ये मेरा y होता है, यानी f x is equals to m x plus c है, इसका मतलब y is equals to m x plus c है। यहाँ वन कॉमा वन दिया है मुझे इस फंक्शन f में, वन कॉमा वन का मतलब x की वैल्यू वन है और y की वैल्यू यानी सेकंड एलिमेंट भी वन है। हम ये दोनों वैल्यू इस इक्वेशन में पुट करते हैं तो ये मेरा आ जाएगा m plus c equal to one. ऐसे ही अगर मैं टू कॉमा थ्री चेक करूँ, यहाँ पे x की वैल्यू होगी पहली वाली यानी टू, y की वैल्यू होगी दूसरी वाली यानी थ्री। अब इन दोनों वैल्यूज़ को इस इक्वेशन में पुट करें तो ये मेरा आ जाएगा two m plus c equal to three, यानी हमारी दो इक्वेशन आ गई, ये और ये। हम इन दोनों को सॉल्व करते हैं। मैं यहाँ पे सेकंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन से माइनस करता हूँ, ये मेरा कुछ ऐसा आ जाएगा, m की वैल्यू आ जाएगी मेरी टू। अब ये m की वैल्यू टू अगर मैं फर्स्ट इक्वेशन में पुट करूँ तो c की वैल्यू आ जाएगी माइनस ऑफ वन, यानी जो एफ एक्स था मेरा ये था एम एक्स प्लस सी, इसमें m और c की वैल्यू पुट करूँ तो एफ एक्स आ जाएगा टू एक्स माइनस वन। हमें यही निकालना था।